प्यारे बच्चों, exercise 13.1, question number 4, ये 8th class math, chapter 13, introduction to graphs, की exercise करें, question 4, इसमें लिखा हुआ, plot the falling points on a graph sheet, verify if they lie on a line, ये एक ही line में lie करते हैं, कि नीजे 4 parts, 4 parts, a, b, c, d, लो first part, जे coordinates दिये हैं, 4 points दिये, 1, 2, 3, 4, लो इसे graph में हम points लगाएंगे, pencil सी करना का आपने काम, graph paper में, लो देखो कैसे, लो जे मैंने graph paper ले लिया है, इसे 4 bug में बांट दिया है, आपको paper में एक ही graph मिलना है, तो एक ही question होगा, तो जहां जड़ा graph paper को बचाने के लिए, मैंने 4 bug में बांट लिया, क्योंकि इसमें जो coordinates है, वो काम में बहुत दूर नहीं जा रहे हैं, जब भी आपने graph शुरू करना है, बनाना, तो हमेशा जहां नीचे से शुरू करना है, ठीक है, बीच में से नहीं शुरू कर देना, क coordinates के, वैसे 1, 2, 3, 4, X-axis की और Y-axis की और, वो कई बर ज़्यादा जले जाते हैं, इसलिए मैंशा नीचे से शुरू करो, तो लो जे ए पार्ट, और आपने pencil से ही काम करना है, लो इसके ए पार्ट में मैंने X-axis बना दिये, perpendicularly Y-axis बना दिये, जे और रीजन है, वो लो आप प points से लगाते हैं, इसमें पहला point हमें दिया हुआ, 37, 34, 32, 30, जे 4 points आपने book सामने रखो, और 37, कैसे लगेगा point, 37, 1, 2, इसे जहां मैं लिक भी देता हूँ पहले, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ऐसे लिक दो, 1, 2, 3, equally distribute करना, X-axis को भी, Y-axis को भी, 5, 6, 7, 8 तक, जहां तक भी आप चाहो कर सकते हो, लो पहला point था, 37, पहले है, जो 3 होता हो, वो X-coordinate होता है, X-axis की तरफ मूव करते हैं, X-point होता है, जिसे axis सा भी कहते हैं, यह 3 तक चलेगे, आगे 7 है, 7 की तरफ चाहेगा, 1, जहां से आप देख सकते हो, जहां से लगाना निशान, अगर आपको गलती हो रही हैं, ऐसे चलो, एक जैसे distribute की है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो ऐसे भी आप देख सकते हो, जैसे आप ठीक लगता है, वैसे कर लो, पास आगे ब इची नहीं होना चाहिए, जह पॉइंट आ गया एक, किसका नाम कोई रख दो, ए रख देते हैं, ए पॉइंट, कितना है, 3 पहले X कॉइडिनेट लिखना, फिर Y, आगे वैल्यू है, 3, 4, 3, 1, 2, 3, जह तो X एक्सिस है, Y कॉइडिनेट कितना है, जहां पॉइंट है, 1, 2, 3 तो जह आ गया B पॉइंट, कितना है, 3, 4, आ गया 3, 2 है, 1, 2, 3 तो सेम ही है, तो Y कॉइडिनेट है, 2, 1, 2, जहां से पता चल जाते हैं, इधर से गिल्लो चाहिए, जह C पॉइंट आ गया, कितना गया 3, 2, आ गया 3, 0, 3, 0 जह पॉइंट है ना, क्योंकि इसमें Y कॉडिनेट 0 है, इसका नाम D रख दो, 3, 0, जह लिखने जरूर होते हैं साथ में, अब इनको मला के देखते हैं कि स्टेट लाइन बनती है, के नहीं, लो आप देख रहे हैं, तीनों पॉइंट्स, चारों पॉइंट्स एक ही लाइन में आ रहे हैं, ऐसे मला के देख लो आप, तो आप क आपने शीट में अगर चपकाना है कपी में, इससे काटके भी चपका सकते हैं नीचे जिरूर लिख लेना, जे नीचे लिखना आपने नीचे जगा नहीं है, तो लो मैं नीचे लिख देता हूँ, इस पॉइंट्स, आप जाओ काफी पे लिखना इस पॉइंट्स, लाइन लाइना लाइन। democr लाइन। वूर लेकर एके I लाइन में हैं और सहाँ जारोगा से एकल्यूच disgऴ याउन जानत Okay है जूरे गार्षए जिरू लाइन। जाड़ भी रखा हुआ हो और रखने की जुरूरत नहीं जांट डिवाइड भी कर लो वान इकुली डिस्टिब्यूट करने अपने थ्री फोर पाइव ऐसे वान टू थ्री फोर फाइव शिक्स जितने भी है लोग पहला जीरो जीरो दूसरा टू टू है टू वान टू वान टू एक्स एक्स गी तरभ ये अपाइड टू पॉइंट से जाना तो वाइड की तरभ वी टू जीरो जाना तो ये लिख लो चाहें पी लिख लो जो आपको अच्छा लगता है तो टू ऐसे लिखना जरूर है आगे वाउर फोर 1, 2, 3, 4 4 x-axis की तरफ 4 y-axis की तरफ देख लो 4 ये बन गया 2, 4, 4 आगे 6, 6 जहां एक पॉइंट और लगाना पड़ेगा 4, 5, 6 जहां पॉँच गए अब y-axis की तरफ भी 6 पॉइंट ही मूव करने हैं तो j-point आज़े न जहां से चेक कर ले ना अपने c, 6, 6 अब इनको मुला के देखते हैं scale से j एक ही लाइन में आते है एक ही लाइन में आ रहे है मुला रहे आपने pencil से ही काम करना अच्छा जहां दखाने के लिए थोड़ा उपर नीचे हो सकता है उपर camera है ना थोड़ी problem आती है ऐसे मुला लो अच्छी तरह मुला लो आप तो j आप line लिख ले नहीं है these points lie on a line these points copy पे लिखना copy के चिप का सकते हो lie on a line ऐसे ऐसे c पर चेक कर लेते हैं लो जह x-axis और y-axis ड्रा किये है इसे equally distribute कर लो 1, 2, 3, 4, 5 यह points लगा दिया ऐसे y-axis लिए equally distance पर होने चाहिए जहां से boxes से पता चल जाता है 1, 2, 3, 4, 5 तो जहां लिख लेना x-axis यह है y-axis अब लगाते हैं points points जा रहा है 0, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4 लो लगाते हैं तो पहले 0, 4 है j 0 है अब जो x-axis वो 0 y कितना 4 तो j point आ गया इसका नाम ए रख लो जो भी अच्छा रखता है 0, 4 पहले x-axis लिखना फिर y-axis j point आ गया इसके बाद है 1, 4 1, x-axis y कितना 4 ही है वो j point आ रहे ना y-4 तक लिए ना अबने उपर लिख देता हूं 1, 4 फिर रहागा 2, 4 x-axis 2 तो y-axis 4 y-axis तो सेम ही है c, 2, 4 फिर है 3, 4 x-axis 3, y-axis 4 ही है जो यह आगा d, 3, 4 लो यह point सामने लगा लिए अब इनको मला के देखते हैं scale से यह मेरे पास scale है तो आपको थोड़ा graph सेट करके जैसे मरजिया से मला लो देखो एक ही line में आ रहे है ऐसे मला लो आपने ठीक मलाना line पे आए बिल्कोल accurate pencil brick रखनी और pencil hb की use करते हैं यह दिखाने के लिए थोड़ी मुश्किल हो रही है मुझे आ देखो state line में आया न यह graph line पे आना चाहिए यह जहां थोड़ा फ़र्क पड़ गया न उपर camera है आपने state line में ऐसे खीचे न these points lie on a line lie on a line ऐसे लिख देना लो आप डेपार्ट करते हैं जे x-axis जे y-axis जे reason हो इसे equally distribute कर लिया 1,2,3,4,5 ऐसे y-axis को भी equally distribute कर लिया 1,2,3,4,5 तक लगा ले निशान तो इसमें coordinate साब चेक कर लो जे लेके हुए है 2,1,3,2,4,3,5,5 लो इनके हम points लगाते है पहला 2,1 तो लो कैसे लगा न जे 2,1 2,X,X की y जहां जे point आ गया पहला A,2,1 दूसरा point है 3,2 X-axis 3 है Y-axis 2 है जे point है B आ गया 3,2 तो आगे 4,3,X-axis 4 है Y-axis 3 है जे point है 4,3,C point 4,3 आगे है 5,5 X-axis 5 है Y-axis V5 है जे point है जे आगे है D point 5,5 ये नाम जो मर्जी लिख लो A,B,C,D,P के हुआ रहे हैं अब इसको चेक करो जे तो तीन एक line में आ रहे हैं लेकिन D point नहीं आ रहे हैं एक line में D तो इदर चला गया इसलिए इस पॉइंट्स डाज नाट लाई ना सेम line लो जैसे answer लेके लिए ना इस पॉइंट्स डू नाट लाई ओना line लो इसको मिला के चेक कर लेते हैं देखो जे तीन तो एक line में आये चौथा point एक line में नहीं आया therefore this point do not line ना on a line